तो फ्रेंड्स, जब हम पहली बार पेरेंट बनते हैं तो हम बच्चे को कोई भी चीज़ पहली बार देने से पहले एक बार सोचते हैं कि क्या ये बच्चे को देना सही है, क्या हम सही टाइम पर बच्चे को दे रहे हैं, क्या सही तरीके से दे रहे हैं और कहीं इससे बच्चे को कोई परेशानी तो नहीं हो जाएगी। और ये सारी चीजें मन में आना एकदम सही है क्योंकि हम फर्स्ट टाइम पेरेंट्स बनते हैं तो हमारे मन में कई तरह के क्वेश्चंस रहते हैं। तो ऐसा ही एक सवाल जो पेरेंट्स के मन में आता है वो होता है कि बच्चे को केला देना क्या सही है, बच्चे को केला कब से दे सकते हैं, कितना देना चाहिए, कैसे देना चाहिए और कब बच्चों को केला नहीं देना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं। इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल आता है कि क्या हम बेबीज को केला दे सकते हैं? बेबीज के लिए केला एकदम सेफ है, इसमें कोई परेशानी नहीं है, पर हाँ, कब से देना चाहिए और कितना देना चाहिए ये बेबी की एज पर डिपेंड करता है। तो केले में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, जैसे कि इसमें होता है calcium, iron, potassium, magnesium, vitamin B six. तो इतने सारे जो न्यूट्रिएंट्स हैं ये बच्चों के लिए काफी फायदेमंद रहते हैं, तो इसीलिए बच्चों को केला देना काफी अच्छा रहता है। बच्चों को केला देने के कई फायदे हैं। नंबर वन फायदा, कई बार पेरेंट्स ऐसा बोलते हैं ना कि हमारे बच्चे का वजन नहीं बढ़ रहा है तो हम उसके लिए क्या करें। तो आप बेबी की डाइट में केला जरूर इंट्रोड्यूस करें। केला खिलाने से बच्चे का अच्छा वेट गेन होता है, तो ये चीज आप जरूर करें। और ऐसा नहीं करना है कि एक बार दे दिया केला फिर आपने तीन चार दिन तक नहीं दिया। डेली बच्चे को केला अगर आप देते हैं तो बच्चे के वेट गेन में काफी मदद मिलती है। नंबर टू, केला अगर अपने बेबी को खिलाते हैं तो देखिए केले में मिलता है विटामिन बी सिक्स, जिससे बेबीज का दिमाग तेज होता है, तो इसीलिए बेबीज को केला खिलाना चाहिए। अगर आप अपने बच्चे को केला खिलाते हैं तो इसमें होता है आयरन, तो ये आपके बेबी की बॉडी में जो हीमोग्लोबिन का लेवल है उसको बढ़ाता है। साथ ही साथ बेबी के पेट में जो कीड़े होते हैं उनको भी ये दूर करने में मदद करता है और बेबीज की बोन्स को, हड्डियों को भी ये मजबूत बनाता है। तो देखा आपने बच्चों को केला खिलाने के कितने सारे फायदे हैं। पर हाँ, आपको बच्चों को केला खिलाने से पहले कुछ चीजें ध्यान में रखनी चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं कि बेबीज को केला खिलाना कब से शुरू करें। तो छठे महीने से, सिक्स मंथ से आप बेबी को केला खिलाना शुरू कर सकते हैं। जो बेबी का फर्स्ट फूड होता है वो भी आप केला दे सकते हैं। पर हाँ, जब भी बच्चे को शुरुआत में आप केला दे रहे हैं तो केले को अच्छे से मैश करके एकदम प्योरी की फॉर्म में ही आपको देना चाहिए। उसमें किसी तरह की गांठें या लम्प्स नहीं रहने चाहिए, वरना बेबी को चोकिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। जब आपका बेबी नौ महीने के आसपास हो जाता है तो बेबी थोड़ा-थोड़ा सॉलिड फूड अच्छे से खाने लग जाता है, थोड़ी बहुत चीजें जो है निगलना भी सीख जाता है। तो इस टाइम पर बेबीज को आप केला थोड़ा सा काट कर भी खाने के लिए दे सकते हैं। और जब आपका बेबी एक साल के आसपास हो जाए तो केले को आधा, मतलब आधा केला जो होता है ना, वो आप इसको छीलकर बच्चे को थोड़ा-थोड़ा करके अपने हाथों से खिला सकते हैं, क्योंकि इस टाइम तक बच्चा चबाना और निगलना थोड़ा-थोड़ा सीख जाता है।
banana यानी केला आप बच्चे को प्योरी फॉर्म में दे सकते हैं, banana शेक की फॉर्म में दे सकते हैं, केले में थोड़ी सी दही ऐड करके भी कभी-कभी कुछ लोग खिला देते हैं। इसके अलावा ओट्स होते हैं ना, ओट्स में भी थोड़ा सा banana मिक्स करके बनने के बाद फिर आप बच्चे को खिला सकते हैं। तो ये कुछ तरीके होते हैं जिससे कि आप बच्चे को banana खिला सकते हैं। कभी-कभी कस्टर्ड बनाते हैं तो कस्टर्ड में थोड़ा सा banana डालकर बच्चे को खिला सकते हैं। ये सारे तरीके हैं जिनसे कि आप अपने बच्चे को केला दे सकते हैं। और केला एक ऐसा फूड है ना जो मोस्टली हर बेबी को पसंद होता है, तो बच्चे के डाइट में ज़रूर इंक्लूड करें। छः महीने के आसपास के बच्चे को आप शुरुआत में थोड़ा सा banana दें, फिर धीरे धीरे करके इस क्वांटिटी को बढ़ाना है, फिर आप दिन में आधा केला दे सकते हैं। फिर जब आपका बच्चा नौ दस महीने के हो जाए तो दिन में एक केला दे सकते हैं। कई बार बेबीज एक साल के हो जाते हैं तो वो दिन में एक से दो banana भी खाने लग जाते हैं। और अगर आपके बच्चे को आ, कोई परेशानी नहीं है तो आप इतना banana खिला सकते हैं। बच्चों को banana यानी केला देते वक्त कुछ बातों का आपको हमेशा ध्यान रखना है। पहली चीज़ कि बच्चे को जब आप केला दे रहे हैं तो हमेशा पहली बार जब दे रहे हैं, जब बच्चा छोटा है तो मैश फॉर्म में देना है, एकदम पतली प्योरी की फॉर्म में, ताकि बच्चे को वो चोकिंग ना हो। नंबर टू, बच्चे को एकदम से बहुत ज़्यादा banana नहीं खिलाना है, धीरे धीरे करके क्वांटिटी को बढ़ाना है। और ऐसा नहीं है कि बच्चे को अगर केला अच्छा लगता है तो आप बहुत ज़्यादा खिलाने लग जाएंगे, अगर ज़्यादा खिलाने लग जाएंगे तो बच्चे को कॉन्स्टिपेशन या कब्ज हो सकता है। जब बच्चे को सर्दी, खांसी, जुकाम है तो उस टाइम पर भी आपको बच्चे को केला नहीं देना है। केले का तासीर थोड़ा ठंडा होता है तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि केला कभी भी बच्चे को रात के टाइम पे नहीं देना है, सुबह या दोपहर के टाइम पर बेबी को केला खिला सकते हैं। बच्चे को केला वही देना है जो थोड़ा पीला होता है, एकदम कच्चा केला या ज्यादा पका हुआ केला आपको नहीं देना चाहिए। और जब भी बच्चे के लिए केला आप आ, मतलब खोल रहे हैं, उसको खिला रहे हैं, तो अगर बच्चा नहीं खाता है तो आप खा लीजिए, घर में किसी को दे दीजिए। ऐसे ही केला जो आ, खुला हुआ है या कटा हुआ केला है वो बाद में बच्चे को आपको नहीं देना चाहिए क्योंकि वो काला पड़ जाता है। अगर बेबी को केला देने से किसी तरह की परेशानी लग रही है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, कोई भी एलर्जी का साइन आपको दिख रहा है, तो आपको बेबी को डॉक्टर के पास लेकर जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यही था आज का वीडियो। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.